नमस्कार दोस्तों, Bank Nifty एनालिसिस की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं कि जो Bank Nifty है वो बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस जोन पर है और मंडे को ये कैसा ट्रेड करेगा इसके बारे में आज हम एनालिसिस करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने कुछ सेटअप अपना दिखा दिया आपको। ये अभी यहाँ पर डेली कैंडल्स है और यहाँ पर आपको बहुत बड़ा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है और बिल्कुल हम अपने रेजिस्टेंस जोन पे ही अभी ट्रेड करने वाले हैं। तैंतालीस हज़ार सात सौ तिरानवे की क्लोजिंग है जो हमारी लास्ट फ्राइडे की क्लोजिंग है बारह मई की। और अब हमको देखना है कि भाई पंद्रह मई को कैसा ये ट्रेड करने वाला है। तो यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइंस दिख रही हैं, ये डेली चार्ट पर आप देख सकते हो बिल्कुल अपने यहाँ पर जो मेजर इसका रेजिस्टेंस लेवल है। और जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर तो थोड़ी सी वीक थी क्लोजिंग, बट यहाँ पर क्लोजिंग काफ़ी पावरफुल है। बट अभी तक की जो हमारी हाईएस्ट क्लोजिंग है बिल्कुल वहाँ पर है। तो यहाँ से एक बियरिश इनगल्फिंग कैंडल भी बन सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है कि यहाँ से बियरिश इनगल्फिंग कैंडल बने, क्योंकि अभी जो हम लगातार बहुत ही ज़्यादा तगड़े अप ट्रेंड के साथ में जा रहे हैं और एक कोई भी मेजर करेक्शन नहीं मिली है। और यहाँ पर आपको मैं और भी चीज़ दो तीन चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो और साथ में गाइज अभी मैं इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पर भी दिखाऊंगा और पाँच मिनट के चार्ट पर भी आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके से आप इसको ट्रेड कर सकते हो। तो अभी एक मेजर करेक्शन हो सकती है और ये नीचे भी आ सकता है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने वाली बात है। तो यहाँ पर अगर ये अपने ट्रेंड लाइन को कंटिन्यू करता है और इसी के साथ में निकलता है तो एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है। बट साथ के साथ आप पोजीशन यहाँ पर बड़ी नहीं रख सकते, क्योंकि यहाँ पर मेजर करेक्शन भी हो सकती है जो कि इसको डायरेक्ट यहाँ से सीधा यहाँ तक ले आ सकती है। और उसके बाद यहाँ से लाने के बाद जब ये यहाँ से निकलेगा एक बार रिट्रेस करने के बाद तो ये नए हाई की तरफ निकल सकता है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ेगा, वो चीज़ आपको मैं अभी दिखा देता हूँ चलकर हमारे दूसरे चार्ट पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब आप आ चुकी है अपने पंद्रह मिनट के चार्ट पर और यहाँ पर आप देखोगे तो ये गाइज हमारा जो लास्ट यहाँ पर देख सकते हो जो हमने स्विंग बनाए हुए हैं, तो ये अभी जो फॉलो कर रहा है ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। ये जो ट्रेंड लाइन हमारी जा रही है जो कि हमारी पाँच मई से चल रही है और इसको ही ये लगातार फॉलो करते जा रहा है और लगातार अप ट्रेंड में जा रहा है। एक बार ये मेजर करेक्शन जरूर आई थी, बट यहाँ से फिर से जो बुल है वो बिल्कुल हावी हो गए, उन्होंने कभी भी इस ट्रेंड लाइन के अभी नीचे जाने नहीं दिया है। बट अब जैसा कि आपको पता है कि ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा जब हमारी मंडे को ओपनिंग होगी तो मंडे की ओपनिंग कहाँ पर होती है। अगर वो इस जोन के अंदर ही होती है, जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जो लास्ट टाइम यहाँ पर ऐसा एक बार आपके साथ दोबारा से हो सकता है कि जैसे कि यहाँ पर काफ़ी हाई चला गया था और हाई जाने के बाद यहाँ पर काफ़ी तगड़ी करेक्शन हो गई थी, तो ऐसे ही यहाँ यहाँ पर हाई चला गया है। अगर ये अपने अप ट्रेंड की लाइन को तोड़ता है, यहाँ पे हमको यहाँ पर देखना है कि ये जो ये जोन है यहाँ पर ये क्या करता है। अगर यहाँ पर ये कंसोलिडेट करता है और इस जोन में कंसोलिडेट करता है लगातार, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट, अगर ये यहाँ पर ही ओपन होता है और यहाँ पर लगातार कंसोलिडेट करता है और उसके बाद इस लेवल जो हमारा आठ सौ पचपन का लेवल है, तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचपन, एट फिफ्टी फाइव का लेवल, इसको निकालता है कुछ देर कंसोलिडेट करने के बाद, तो तो गाइस अच्छी बात है, क्योंकि जो डाउन ट्रेंड की लाइन आप देख रहे हो इसको अगर ये हटा देता है और यहाँ पर कंसोलिडेट करके यहाँ पर कुछ देर तक कंसोलिडेट करता है और यहाँ पर निकालता है तब भी काफ़ी अच्छी बात है। उसके अलावा एक और चीज़ हो सकती है कि ये शायद थोड़ा सा नीचे आ सकता है यहाँ पर जो अपनी ट्रेंड लाइन है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होकर आप ना बाइंग कीजिएगा ना सेलिंग कीजिएगा। यहाँ पर आप सेलिंग भी नहीं कर सकते हो। सेलिंग करने के लिए आपको थोड़ा सा लेवल देखना पड़ेगा।
ये अगर इसके नीचे आता है यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को, हमारी जो ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक करता है और यहाँ पर नीचे आता है और फिर इस लेवल को रिटेस्ट करता है, ये वाला जो हमारा लेवल है 43,500 के नीचे आता है और इसके बाद यहाँ से अगर ये नीचे को आता है और इस लेवल को तोड़ देता है जो कि हमारा 43,400 का लेवल है, तो यहाँ से आप एक शॉर्ट पोजीशन बना सकते हो। बट यहाँ पर जैसा कि मैं फिर से बता रहा हूँ कि आप बहुत बड़ी क्वांटिटी में सेल करने का मत सोचिए, 100-150 पॉइंट बहुत होते हैं, 100-150 पॉइंट 200 पॉइंट के आसपास का जो भी है तो वो आप कर सकते हो। तो अगर यहाँ से आप शॉर्ट करते हो तो यहाँ का टारगेट आप ले सकते हो ये वाला 43,100 मैक्सिमम, और उसके अलावा जो एक और छोटा टारगेट जो पहले मिलेगा वो ये मिल सकता है आपको लगभग जो ये है 43,255 के आसपास का। तो ये टारगेट आपको अचीव हो सकते हैं अगर ये इस लेवल को रिटेस्ट करने के बाद तोड़ता है। बट बात ये है कि अगर ये इतनी ऊपर से आएगा तो फिर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि पहले ही हम 800 से सीधा नीचे आ रहे होंगे 400 पॉइंट 500 पॉइंट के आसपास, और उसके बाद अगर इतना टारगेट मिलेगा तो काफ़ी बड़ी मूवमेंट हो जाएगी जो कि नॉर्मली होती नहीं है। बट जैसे कि कर्नाटका वगैरह के रिजल्ट भी आए थे तो हो कुछ भी सकता है, एक दिन में 700-800 पॉइंट का करेक्शन मिल सकता है, क्योंकि ये मेजर लेवल है जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बड़ा मेजर लेवल है, काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस है। और यहाँ पर मैं ये क्यों कह रहा हूँ आपको कि करेक्शन मिल सकती है आपको यहाँ तक की। और ये क्या है ये देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, कप एंड हैंडल पैटर्न भी काफ़ी का, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन रहा है, शायद आप में से ज़्यादातर लोगों ने देखा भी नहीं हो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि जो कप एंड पेंट ये हैंडल पैटर्न है, तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक ये आपको एक कप दिख रहा होगा। और अगर इसको पूरा हैंडल बनाना है, वैसे तो ये छोटा हैंडल भी चल सकता है, काम हो सकता है, बट अगर आपको पूरा हैंडल बनाना है तो उसके लिए आपको गाइज इसको थोड़ा सा मैं करता हूँ क्लोन और फिर आपको दिखाता हूँ कि कैसे मैं कह रहा हूँ जो कि मेजर करेक्शन हो सकती है। और ये अपने इस ये जो आपको दिख रहा है ट्रेंड लाइन यहाँ पर एक बार आ सकता है और यहाँ पर आने के बाद एक कप एंड हैंडल का पैटर्न ये कुछ ऐसा बना सकता है जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर एक बार इस ट्रेंड लाइन के आसपास आए और यहाँ पर कंसोलिडेट करे और उसके बाद अगर ये ब्रेकआउट देता है तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ब्रेकआउट दे सकता है, जो कि डेली चार्ट पर आपको देखने को मिल जा रहा है। ये जो कप एंड हैंडल पैटर्न है ये अपनी इस जो मेजर ये जो यहाँ से रिट्रेस किया था जो मेजर ट्रेंड लाइन अभी जो इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, बट अगर ये एक बार रिट्रेस करके इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करे और इतनी देर तक यहाँ पर कंसोलिडेट करे, थोड़ा सा बड़ा व्यू है मेरा क्योंकि ये बहुत ही बड़ा राउंडिंग पैटर्न बन रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। तो आपको मैं पहले भी दिखाता हूँ जहाँ पर बने हुए हैं ये, तो ये देखिए आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हो एक पूरा राउंडिंग पैटर्न बना था और ये छोटा सा ये देखकर यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद इस इसको रिटेस्ट करके यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, जो कि बहुत ही बड़े, ये बहुत मतलब बड़े रिजल्ट्स हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। बट ये पूरे पूरे चांस हैं कि अगर ये थोड़ा सा रिट्रेस करती है तो यहाँ पर आ सकती है। तो अब यहाँ पर बात कर लेते हैं हम, जैसे कि मैंने बताया कि आप अगर 15 मिनट के हिसाब से देखते हो तो यहाँ पर भी आपको ट्रेड्स मिल सकते हैं, बट बहुत ही अग्रेसिव सेलिंग या बाइंग यहाँ पर आप इस जोन के अंदर नहीं कर सकते हो। उसके अलावा अगर देखें हम कि अगर ये गैप अप ही ओपन हो जाता है यहाँ पर, अगर ये गैप अप ओपन हो जाता है यहाँ 44,000 के आसपास या उसके ऊपर, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि क्या ये कंसोलिडेट कर रहा है या यहाँ पर सीधा ये शूटिंग स्टार कैंडल बना दे रहा है। अगर यहाँ पर शूटिंग स्टार कैंडल बना दे रहा है तो इसका आप हाई का एसएल लगाकर आप ट्रेड कर सकते हो छोटी सी क्वांटिटी के साथ, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि डे हाई और अपने ऑल टाइम हाई पर चल रहा है। तो अगर बुल जितने पावरफुल दिख रहे हैं, क्योंकि आपको बुल देखेंगे तो यहाँ पर ये लॉन्ग टर्म फॉलो नहीं कर रहे हैं, ये अभी इस शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहे हैं। और अगर इसको ही ये फॉलो करेंगे तो यहीं से ये सीधा यहीं पर कंसोलिडेट करके इसको अगर ब्रेक करता है तो काफ़ी अच्छे आपको मूव देखने को मिल सकते हैं। और अगर ये इसके ऊपर कंसोलिडेट कर गया फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर तो, तो भाई बहुत ही बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये सारी की सारी जानकारी आपको पसंद आई है और इस तरह की वीडियोस आप और देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है, वहाँ पर जाकर आप अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हो और वहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हो, पैसे कमा सकते हो। So thanks for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।